अगर आपके परिवार में किसी भी व्यक्ति को किडनी की समस्या है तो आपने dialysis के बारे में ज़रूर ही सुना होगा। अगर नहीं तो आज हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि ये dialysis है क्या। Dialysis ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किडनी पेशेंट का इलाज तब किया जाता है जब पेशेंट की किडनी खराब हो चुकी होती है या फिर last stage में होती है। किडनी हमारे शरीर में खून साफ करके विषैले पदार्थों को बाहर निकालने का काम करती है, मगर जब किडनी ही खराब हो जाए तो खून फिल्टर होने की प्रक्रिया रुक सी जाती है और बॉडी में खराब खून की मात्रा बढ़ती जाती है और ऐसे में पेशेंट को मजबूरन dialysis का रास्ता चुनना पड़ता है। Dialysis में शरीर के खून को फिल्टर किया जाता है, जिसमें पेशेंट के शरीर से खराब और टॉक्सिक पदार्थों को बाहर निकाल दिया जाता है और साफ खून को फिल्टर करके शरीर में भेजा जाता है। एक बार dialysis प्रक्रिया शुरू हो जाती है तो ये हफ्ते में तीन चार दिन तक करवानी होती है। अगर ये रुक जाए तो पेशेंट ज़्यादा दिन बचता नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि dialysis के बाद पेशेंट ठीक हो जाए, बल्कि ऐसी प्रक्रिया होती है जो निरंतर चलती ही रहती है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Dialysis भी दो तरीकों से की जाती है, हेमोडायलिसिस और पेरिटोनियल dialysis. हेमोडायलिसिस में एक मशीन की मदद से खून को फिल्टर करने का काम किया जाता है, तो वहीं दूसरी तरफ पेरिटोनियल dialysis में पेशेंट के पेट में एक विशेष प्रकार के लिक्विड को डाला जाता है जो खून की तरह ही कार्य करता है। और ऐसे में कुछ लोग ये पूछते हैं कि kidney dialysis से कैसे बचा जा सकता है। Dialysis से बचने के लिए आपको सबसे पहले शुरू से ही अपनी किडनी का ध्यान रखना होगा, जैसे कि खान पान में विशेष ध्यान देना चाहिए, नियमित रूप से योग और व्यायाम करना चाहिए, शरीर में क्रिएटिनिन लेवल को नहीं बढ़ने देना चाहिए। इसके अलावा अगर किडनी खराब होने के मुख्य कारणों को शुरू में ही कम कर दिया जाए तो आप फ्यूचर में dialysis से बच सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि किडनी खराब होने के मुख्य कारण कौन से हैं। इनमें सबसे पहला है डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारी। इसके अलावा किसी भी प्रकार की यूरिन की समस्या, बढ़ा हुआ वजन, साथ ही सिगरेट का सेवन। अगर आपको किडनी में किसी भी प्रकार की बीमारी महसूस होने लगे तो आप शुरुआत में ही अपने सही खान पान से इसे ठीक कर सकते हैं। आप अपनी किडनी को हेल्दी रख सकें, इसलिए हमने हमारे चैनल पर कई सारे खान पान के विशेष वीडियोस बनाए हैं, जिन्हें कि आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो अगर आपके पास भी किडनी से संबंधित कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम जल्द ही अपनी अगली वीडियो में आपके सवालों का जवाब ज़रूर देंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।